सो हे गाइस, स्वागत है आपका Medicaljankari में। आजकल जो ट्रेंड चल रहा है बहुत ज़्यादा बियर्ड रखने का, हेयर स्टाइलिश रखने का, लेकिन अगर वहीं पर आपकी बियर्ड के जो है पैच जो होते हैं यहाँ से निकलने शुरू हो गए या बाल जो है झड़ने शुरू हो जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा टेंशन हो सकती है। पूरा आपका हेयर स्टाइल, बियर्ड स्टाइल जो होता है वो ख़राब हो जाता है। यही एक प्रकार की बीमारी होती है जिसको हम alopecia barbae कहते हैं, जिसमें क्या होता है दाढ़ी के जो, जो बाल जो होते हैं यहाँ से छोटे-छोटे पैच जो होते हैं वो निकलने शुरू हो जाते हैं। जैसे कि आप इस पिक्चर्स में देख रहे हो। कई सारे लोग इससे परेशान रहते हैं, कई चीज़ें लगा देते हैं, नॉर्मल खुजली की ट्यूब लगाना शुरू कर देते हैं, एलर्जी ट्यूब लगाना शुरू कर देते हैं, जिससे वो ठीक नहीं हो पाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली आपको ट्रीटमेंट देने वाले हैं, कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या आपने इसमें दवाइयाँ लेनी चाहिए और किस कारण से होते हैं। सारी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दाढ़ी के बाल हटना यानी दाढ़ी का गंजापन होना, जिसको हम alopecia barbae कहते हैं। अब कई लोग कहेंगे यार आपके बाल भी तो उड़ रहे हैं। भैया ये मेरा स्टाइल है, इसमें मेरी जो दाढ़ी बियर्ड आती है वो इतनी ही आती है। लेकिन कई सारे लोगों के जैसे गोल गोल से पैच जो होते हैं वो निकलने शुरू हो जाते हैं। एलोपेशिया बेसिकली सर के बालों के लिए कहते हैं, लेकिन alopecia barbae जो होता है यानी beard ke baal jhadna, उसको alopecia barbae कहते हैं। ये ना एक प्रकार का फंगल होता है, ना एक प्रकार का बैक्टीरियल होता है, ये कई सारे अन्य कारणों से भी देखने को मिल जाते हैं। बेसिकली अभी तक इसका सटीक कारण नहीं बताया गया है, लेकिन कई सारे वैज्ञानिकों ने इसने, मनोवैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने इसको दिमागी तौर पर आपको बताया है। जैसे कि जो लोग ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, उन लोगों को बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कि कई लोग ज़्यादा बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, उन लोगों को अधिकतर ये चीज़ें होती ही होती है। लेकिन अन्य कारण होता है ऑटो इम्यून डिजीज़, जिसमें क्या होता है बीमारी जो होती है, जैसे कई सारे आपके बॉडी में जैसे कि डब्ल्यू बी सी वगैरह होते हैं, आपका ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है, आपकी इम्यूनिटी जो होती है वो रोगों से लड़ने में आपकी मदद करती है, लेकिन वही क्या करती है आपकी आपके बॉडी में लड़ना शुरू कर देती है। जैसे कि आपके हेयर फॉलिकल्स पे अटैक करना शुरू कर देती है, जिससे आपके हेयर फॉलिकल्स होते हैं कमज़ोर होने शुरू हो जाते हैं और पैच निकलने जो होते हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं। तो मुख्यतः यही कारण बताया गया है, अन्यथा इसके कारण अभी तक कुछ भी ऐसे नहीं बताए गए हैं, ना ये बैक्टीरियल होता है ना ये फंगल होता है। लेकिन डिजीज़ की वजह से भी आपको ये चीज़ें हो सकती है। जैसे जिन लोगों को एलोपेशिया की दिक्कत है, अस्थमा की दिक्कत है, एलर्जिक प्रॉब्लम है, टाइप वन डायबिटीज़ की वजह से हो सकता है, ल्यूपस की वजह से हो सकता है, सोराइसिस की प्रॉब्लम की वजह से भी आपको हो सकता है, या फिर वायरस की वजह से, या फिर वायरल की वजह से, या फिर फंगल इन्फेक्शन की वजह से, थायराइड ग्लैंडिंग का इन्फेक्शन होने की वजह से आपको जो होता है alopecia barbae होने के चांसेस हो सकते हैं। तो मुख्यतः यही कारण होते हैं और यही चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। तो अगर आपको ये चीज़ें प्रॉब्लम है तो आप इसका पहले इन चीज़ों का ट्रीटमेंट करें, फिर जाके आप अन्य दवाइयों का आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आप इन चीज़ों में से कोई भी तरीके से प्रॉब्लम नहीं है लेकिन फिर भी हो रहे हैं तो आपको हम बताने वाले हैं कौन से आपको मेडिसिन इसमें लेनी चाहिए। अधिकतर डॉक्टर्स जो होते हैं रिकमेंड करते हैं आपको मिनॉक्सिडिल, जो एक प्रकार का हेयर ग्रोथिंग होता है। बेसिकली लोग बालों के लिए उसको यूज़ करते हैं, लेकिन बियर्ड में भी इसको डॉक्टर जो होता है कंसल्ट करता है और साथ ही साथ एस्टेरॉयड मेडिसिन का यूज़ करने के लिए कहते हैं। तो मेडिसिन के बारे में हम बात कर लेते हैं कौन सी आपको मेडिसिन का इसमें यूज़ करना चाहिए। पहला मेडिसिन आता है आपका एक्सटर्नली, मतलब ऑइंटमेंट के रूप में आपको यूज़ करना चाहिए आपका टैक्रोलिनस जो क्रीम आती है 0.1% में, आपको ब्रांड नेम शो हो रहा होगा, इसको लगाना है आपने दिन में एक से दो बार आपको कंटिन्यू इस पर जहाँ पर भी पैथ हो रखे हैं वहाँ पर अप्लाई करना है। ये बेसिकली क्या होता है, इम्यूनिटी प्रेजेंट होता है जो आपकी ऑटो इम्यून डिजीज़ को रोकने में मदद करता है, अटैक को सही रखने में अच्छा रखता है। दूसरा इसमें क्रीम आता है आपका टेटिन 0.025% में, जिसको आपने यूज़ करना है, रात को एक बार लगाना है। और बराबर इसमें क्या होता है, विटामिन ए होता है जो आपके सेल्स को रिपेयर करता है, आपके ग्रोथ को बढ़ाने में मदद करता है हेयर की, और साथ ही साथ इन्फेक्शन को रोकने में भी ये मदद करता है। तीसरा ट्रीटमेंट आता है इसमें एस्टेरॉयड मेडिसिन का जो आता है मोमेटासोन। मोमेटासोन बेसिकली एक एस्टेरॉयड है, 0.1% में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये क्या करेगा, आपका जहाँ पर पैथ हो रहा है वहाँ पर इरिटेशन को, इन्फेक्शन को रोकने में मदद करेगा। साथ ही साथ जो बैक्टीरिया अगर वहाँ पर मौजूद होगा तो उसको समाप्त करने में मदद करता है। आपने कई बार सुना होगा कि जो एस्टेरॉयड मेडिसिन अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हो तो उससे बालों की ग्रोथ जो होती है वो बढ़नी शुरू हो जाती है। तो वहीं पर इसको लगाना है और बाल जो होते हैं धीरे धीरे आने शुरू हो जाएंगे। इसके साथ साथ ही ये तो था एक्सटर्नली ट्रीटमेंट जो आपको सिर्फ अप्लाई करना है। अब इंटरनली ट्रीटमेंट क्या लेना है आपने इंजेक्शन के रूप में, जो एक एस्टेरॉयड इंजेक्शन आता है kenacort 0.5% में, आपने क्या करवाना है, वो इंजेक्शन को यहाँ जहाँ पर भी पैथ हो रखे हैं वन सेंटीमीटर की गैपिंग में वहाँ पर इंजेक्ट को इंजेक्ट करवाना है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल अंदर घुसेड़ दिया सुई, आर पार हो गया, ऐसा नहीं करना है। उसको सबक्यूटनस लगवाना है, मतलब हल्की सी लेयर पे ऊपर की तरफ जहाँ जहाँ हो रहे हैं पैथ वहाँ पर इस इंजेक्शन को अप्लाई करवाना है। वैसे तो ये कंडीशन जो होती है हमेशा स्किन डॉक्टर्स ही करते हैं, लेकिन अगर कोई एक्सपर्ट हो इंजेक्शन लगाने में तो उससे आप लगवा सकते हो। बाल आने शुरू हो जाएंगे। अगर बाल नहीं आते हैं तो 21 से 28 दिन के बाद आप इसको दोबारा दोहरा सकते हो और ओवरली यूज़ ना करें, इसके side-effects भी आपको हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आपको ओरली मेडिसिन कौन सी लेनी चाहिए जिसमें आपको ऑटो इम्यून डिजीज़ होगा वो सही हो जाएगा या कहीं तो आपकी बॉडी पे किसी प्रकार से हार्मफुल इफेक्ट नहीं दिखाएगा। जिसमें आता है आपका टैबलेट आता है levamisole डेढ़ सौ एम जी, जिसको आपने दिन में एक बार लेना है।
ये बेसिकली जो परजीवी बैक्टीरिया होते हैं उसको समाप्त करने में मदद करता है। अगर ये आपको अवेलेबल ना हो तो आप आइवरमेक्टिन जो मेडिसिन आती है उसका भी यूज़ कर सकते हो। एक बार दिन में एक बार यूज़ करना है और हफ्ते में दो तीन तीन बार आप इसका यूज़ कर सकते हो। दूसरा मेडिसिन आता है आपका पेंटॉक्सीफाइलिन। पेंटॉक्सीफाइलिन 200 हंड्रेड का मिल जाता है। दिन में तीन बार आपने यूज़ करना है, चौदह दिन के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हो। बेसिकली ये ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ा देगा, जहाँ पर ब्लड अच्छे से नहीं जा पाता है तो वहाँ पर ये ईजिली चला जाएगा और आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व होने में मदद मिल जाएगी। तो आप इस प्रकार से ट्रीटमेंट अपना करवा सकते हैं अगर आपको ये दवाई मिल जाती है। ब्रांड नेम मैंने दे दिए हैं, सिंपली से आपको मिल जाएगा। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस दवाई का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा दिक्कतें हों तो अपने स्किन डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा इसके मामले में। और अगर आपके कोई जानने वाले हैं मेडिकल वाले जो अच्छे से आपको समझा सकते हैं या ट्रीट कर सकते हैं तो उनसे आप ये दवाई का यूज़ करवा सकते हैं। लेकिन उनसे एक बार डिटेल्स में इसके बारे में जानकारी ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि कई जैसे मैंने बताया है इसके साथ साथ कई बीमारियों का आपको प्रॉब्लम भी हो सकता है। अगर आपको कोई अन्य दिक्कतें हैं तो उस पर इफेक्ट आपको ज़रूर पड़ेगा इस चीज़ का। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। कुछ डाउट रहेगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पर्सनली मैसेज के लिए इंस्टाग्राम फेसबुक आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम हैंडल है हमारा Medicaljankari ऑफिशियली, और मैं जो मेरा पर्सनली है वो अंकुश तनवार 94 के नाम से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक आपको प्रोवाइड करवा रखे हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.